Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की कविता है I Remember I Remember, जो कि Thomas Hood के द्वारा लिखा गया है। Thomas Hood एक इंग्लिश पोइट और ह्यूमरिस्ट यानी कि हास्य लेखक थे, जो the bridge of sings और the song of shirt जैसे कविताओं के लिए जाने जाते हैं। इस कविता को 1844 में पब्लिश किया गया था। पोइट अपने बचपन के दिनों को याद करते हैं, साथ ही अपने बचपन के खुशियों का जो तुलना है अपने उदासी भरे वर्तमान से करते हैं। पोइट को पता है कि उनका बचपन का जो जीवन है वो काफ़ी सुखद था, यदि उसके दुख भरे वर्तमान से तुलना किया जाए तो। कवि के अंदर की जो लालसा है अपने बचपन के दिनों को पाने का, वो साफ दिखता है जब वो I Remember करके वो रिपीट करते हैं। सो चलिए शुरू करते हैं इस कविता। I Remember I Remember, poet याद करते हैं कि याद है मुझे the house where I was born. यहाँ पे वो उस घर के बारे में बात कर रहे हैं जहाँ उनका जन्म हुआ था। The little window where the sun came peeping in at morning. वो याद करते हैं कि उसके बेडरूम में एक छोटी खिड़की से होकर सूरज की किरणें आया करता था। मानो वह विंडो से होकर वह सूरज की किरणें जो है खिड़की से होकर झांक रहा हो, पिप कर रहा हो। He never came a wink too soon nor brought too long a day. Sun को यहाँ पे पर्सोनिफाई किया गया है एक मानव के रूप में कि वो ना कभी विलंब से आता ना कभी देर से जाता। But now I often wish the night had borne my breath away. यहाँ पे पहली स्टेंजा में एक बड़ा मोड़ आता है। यहाँ जब पोइट जो है यानी कि Thomas Hood बताते हैं कि अब वो कभी-कभी चाहते हैं कि वो कभी वयस्क ही नहीं हो, हुए होते, यानी वयस्कता को प्राप्त करने के पहले वो मर गए होते। और आखिरी के दो लाइन में वो अपना वर्तमान का जो स्थिति है वो बताते हैं कि जिस तरह से बचपन में जो खुशियाँ, जो आनंद वो प्राप्त करते थे, जो महसूस करते थे, लेकिन बड़े होने पर, वयस्क होने पर जो है वो सारी खुशियाँ जो है वो ख़त्म हो चुका है और उनका जो वर्तमान का जो स्थिति है वो काफ़ी दयनीय है, काफ़ी पीड़ादायक है। I Remember I Remember the roses red and white, the violets and the lily cups, those flowers made of light, the lilacs where the robin built. Second stanza में अपने बचपन के दिनों को याद करते हैं जहां वो सुंदर रंग बिरंगे रोजेज, लिलीज को देखकर एंजॉय किया करते थे। ये सभी फूलें जो है उसके घर के चारों ओर गार्डन में हुआ करता था और रॉबिन बर्ड जो है, रॉबिन चिड़िया घोंसला बनाया करती थी।
And where my brother set the laburnum on his birthday the tree is living yet. Laburnum tree जो कि उसके भाई के द्वारा प्लांट किया गया था, लगाया गया था उसके बर्थडे पर, और वह पेड़ जो है वो अभी भी स्थित है, वो अभी भी विद्यमान है। The tree is living yet. और आगे लिखा गया है I remember I remember where I I was used to swing. अपने बचपन को यहाँ पे वो बर्ड से रिलेट करते हैं। एक चाइल्ड के तौर पर वो काफ़ी ऊर्जावान हुआ करते थे, उसमें काफ़ी ऊर्जा हुआ करती थी, जो काफ़ी तेज़ी से झूले पर जो है वो झूलते थे। Where I was used to swing and thought the air must rush as fresh to swallows on the wings. और वो हवा के तेज़ झोंकों को वो महसूस करते थे, उसके ताजगीपन को वो महसूस करते थे। My spirit flew in feathers then that is so heavy now. वो मानो पंखों के समान हल्का हो, जो काफ़ी तेज़ी से फ्लाई करता है। वो बिल्कुल चिंता मुक्त कह सकते हो कि वो बिल्कुल भी परवाह नहीं करते थे। लेकिन अब वो जो है वो काफ़ी वयस्क होने पर जो है वो काफ़ी हैवी हो गए हैं, यानी कि उनका जो आत्मा है, उनका जो स्पिरिट है, वो पाप से, चिंताओं से ग्रसित हो गया है। अब दुनिया का जो भार है उसके कंधों पे आ चुका है। And the summer pool could hardly cool the fever on my brow. Summer में जो पूल का जो वाटर हुआ करता था, जो कि काफ़ी कूल हुआ करता था, काफ़ी ठंडा हुआ करता था, अब वो भी जो है उसके फीवर को ठीक करने में सक्षम नहीं है। यानी कि उसके अंदर जो उदासीपन, जो बेचैनीपन है, उसको ये समर का जो वाटर है वो ठीक नहीं कर सकता है। I remember I remember the fir trees dark and high, I used to think their slender tops were close against the sky. अपने चाइल्डहुड के दौरान जो है वो कल्पना किया करते थे कि वो लंबा सा, वो विशाल फर ट्री जो है, जो कि काफ़ी ऊंचा हुआ करता था, वो स्काई को टच कर रहा हो, स्काई को स्पर्श कर रहा हो, और वो महसूस करते थे कि हेवन जो है वो काफ़ी समीप है, वहाँ पे पहुँचा जा सकता है। It was a childish ignorance. यहाँ पे पोइट कहते हैं कि वो अब समझ चुके हैं कि वो उसका बचपन का नादानी था, वो नासमझी था। It was a child childish ignorance, but now this little joy to know I am farther off from heaven than when I was a boy. लेकिन जैसे जैसे वो बड़े हुए, वयस्क होने के पश्चात वो महसूस करते हैं, जैसे जैसे ही वो उनमें जो है बुद्धि हुआ, तो अब वो थोड़ा भी खुशी महसूस नहीं करते हैं। और वो म, अब वो जानते हैं कि हेवन जो है वो काफ़ी दूर स्थित है, जहाँ पर उनका पहुँच संभव नहीं है।
लेकिन एक समय था जब वो बचपन तो अपने बचपन में वो महसूस करते थे कि हेवन जो है, हेवन को प्राप्त किया जा सकता है, वहाँ पे पहुँचा जा सकता है। लेकिन जैसे ही वो बड़े हुए और उनमें विवेक हुआ तो वो समझते हैं कि हेवन जो है वो काफ़ी दूर स्थित है, वहाँ पे पहुँचना संभव नहीं है। सो कुल मिलाकर यह कविता जो है जिसमें वो अपने बचपन के बारे में बताए हैं और यहाँ पे साथ ही साथ वो चाहते हैं कि उनका बचपन का जो दिन है, जो ऊर्जा वो महसूस किया करते थे, वो वापस मिल जाए, साथ ही उस दर्द से छुटकारा पा सके जो अभी वो वयस्क होने पर झेल रहे हैं। So thanks for watching.